गुड आफ्टरनून स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में जो है कि हम रिव्यू करने वाले कक्षा सात सामाजिक विज्ञान का पेपर। ये, ये मैंने जो है कि सही विकल्प वाले को मतलब हल किया है और बाकी सब ये आपको ऐसे अपने से हल करना है। अगर आपको हल सही चाहिए होता है तो मैं सब, सब जो है कि हल सहित बना दूंगा, तो ठीक है, आप कमेंट में आप बोल दीजिएगा कि हल सहित बनाइए वीडियो एक, तो हम बना देंगे। तो इसका समय देख लीजिए, दो घंटा है, पूर्णांक हंड्रेड का रहता है और ये विषय जो है कि सामाजिक विज्ञान विषय है, तो कक्षा सात वालों का है। ये अर्धवार्षिक का पेपर दो हज़ार इक्कीस का है, ठीक है। तो नोट, सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न अंक समान है, ठीक है। तो दिया है मध्य युग का महत्व किन कारणों से है, तो मध्य युग का महत्व जो है किन कारणों से है, कोई पांच कारण लिखिए। मुहम्मद गोरी कौन था, उसने दिल्ली के किस शासक पर आक्रमण किया, मतलब दिल्ली के किस शासक पर आक्रमण किया। और प्रश्न नंबर तीन, गुलाम वंश की स्थापना किस, किसने की तथा इसे गुलाम कहे जाने का प्रमुख कारण क्या है, विस्तार से लिखिए, ये आपको करना है। प्रश्न नंबर चार में भी उसी तरह से करना है जिस तरीके से आपने इन सभी को किया है। और प्रश्न नंबर पाँच, छः, सात, आठ, मतलब सात तक ये आप कर लीजिएगा, ठीक है। और आपको हल सही चाहिए होता है तो आप कमेंट में बोल सकते हैं कि सर आप इसका हल सही एक वीडियो बनाइए, तो हम बना देंगे, तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए प्रश्न नंबर आठ में, प्रश्न नंबर आठ में दिया है सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए, समझ गए ना आप। तो इसमें जैसे कि प्रश्न नंबर क दिया है बाबर के पिता का क्या नाम था, तो बाबर के पिता का जो है नाम था मिर्जा उमर मिर्जा शेख था, तो ये मिर्जा उमर शेख है, तो ये वाला आंसर, ये वाला जो है कि हमारा सही विकल्प है। तो चलिए ख पर, ख पर दिया है मानस बदारी प्रथा का प्रचलन किसके, किसने किया, तो ये जो है कि मानस बदारी प्रथा का प्रचलन जो है किसने किया, तो वो जो है कि अकबर ने, ठीक है, अकबर ने ही किया था। आईने अकबरी नामक ग्रंथ की रचना किस साहित्यकार ने की, आईने अकबरी नामक ग्रंथ, ग्रंथ की रचना किस साहित्यकार ने की, वो जो है कि, कि किया था उन्होंने, इन्होंने किया था। देखिए हम बता रहे हैं आपको, अबुल फजल ने किया था, फजल ने, अबुल फजल ने किया था, ये अबुल फजल ने किया था, ठीक है। आपको समझ में आ गया, देख लीजिए ये दिया यहाँ, यहाँ पर ना अबुल फजल, तो ये इन्होंने किया था। और आगे चलिए घ, शाहजहां का शासनकाल किस युग के नाम से विख्यात है, तो वो स्वर्ण के, जो है ना कि वो स्वर्ण के नाम से विख्यात है। चलिए अंगा वाला देख लेते हैं, सिकंदर लोदी ने किस नगर को अपनी दूसरी राजधानी बनाई, तो आगरा को उन्होंने बनाया था, ठीक है। और ये जिस लड़के का मैंने पेपर लिया है उसने ये गलत सलत किया है, पता नहीं सही किया होगा कि गलत किया होगा, मैंने अभी चेक नहीं किया है। अगर आपको हल सही चाहिए होता है तो मैं इसको हल सहित बना दूंगा और इसको चेक भी कर लूँगा, ठीक है। तो ये आप टेंशन मत लीजिए, अगर आपको हल सही चाहिए होता है तो बस आप एक बार एक कमेंट कीजिए बस। चलिए प्रश्न हम पढ़ लेते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्षैतिज रूप में भी भिन्नता पाई जाती है, तो ये जिसकी भी भिन्नता पाई जाती होगी आप बस खाली कमेंट में कीजिए, सर आप हल सहित बनाइए तो हम बना देंगे, ठीक है, वो से हम आपको बता देंगे। वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में होता है वो, तो जो भी होता है वो आप कर लीजिएगा। पृथ्वी के <clears throat> घूर्णन के परि, परि, परिणाम स्वरूप पवनों के मुड़ने को ये कहा जाता है, वो कहा जाता है, जो भी है आप कर लीजिए, पंगा तक आप समापन कर लीजिए। फिर प्रश्न नंबर दस में आ जाइए। प्रश्न नंबर दस में दिया है सही कथन के सामने सही तथा गलत कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। तो कानून सबकी बराबर रक्षा करता है, तो ये सही है, इस लड़के ने किया है, अब सही है इसका। और ख का अच्छे जीवन, अच्छे जीवन और आत्मविश्वास के लिए अधिकार अत्यधिक आवश्यक है, वो भी सही होगा। क्या करेंगे अब दस मतलब ग, अब ग दिया है संस्कृति और शिक्षा का अधिकार किसे कहते हैं, समझाइए, तो ये आपको समझाना है। और घ, हमें प्राकृतिक पर्यावरण पर कोई ध्यान नहीं देना चाहिए, तो ये आपको सम, मतलब करना है, अब जैसे भी समझ कर करिए। और प्रश्न नंबर अंग, लोकतंत्र प्रजा का शासन है, तो ये आपको कर लेना है, ठीक है। और आपको समझ में नहीं आता है कि सही है या गलत है, क्या है क्या नहीं है, तो आप बस कमेंट में कीजिए, हम आपको जो है बताने लगेंगे कैसे मतलब हल कर देंगे इसका हम, ठीक है। चलिए देख लीजिए पेपर। तो हम वीडियो अभी यहीं पर अब समाप्त करते हैं। चलिए गुड बाय।